नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel GS study point पे। आज हम मानव भूगोल में देखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण यूनिट को, राजनैतिक भूगोल को। तो राजनैतिक भूगोल जो आपके परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण यूनिट है, क्योंकि इसमें जो कुछ सिद्धांत दे रखे हैं, जैसे आपका heartland की थ्योरी दे रखी है जो कि मैकिंडर के द्वारा दी गई थी। दूसरी आपकी एक, एक थ्योरी जो स्पाइकमैन ने दी थी, तो ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण थ्योरी है। दोनों ही जो है सिद्धांत परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर एक साल अल्टरनेट करके आता ही आता है। तो आप इस पर अपना एक नोट तैयार करके रखिए और बार बार इसको लिख करके जो है लिखने की भी, आंसर राइटिंग करने की भी प्रैक्टिस करिए। तो देख लेते हैं कि आज के वीडियो में हम heartland theory को देखेंगे और देखेंगे कि ये थ्योरी क्या कहती है। विश्व की जो ताकत है उसके बारे में बताया गया था कि विश्व पे जो है किसका वर्चस्व रहेगा। तो हम अब राजनीतिक भूगोल में पहुंच चुके हैं, तो हम देखेंगे कि विश्व की राजनीति से संबंधित चीज़ों को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, हृदय स्थल सिद्धांत, और इंग्लिश में बोलते हैं heartland theory. तो ये किसके द्वारा दी गई थी? ये ब्रिटेन के एक विद्वान थे मैकिंडर। तो ब्रिटेन के जो विद्वान थे मैकिंडर, उनके द्वारा 1904 में जो है एक आर्टिकल पब्लिश किया गया जिसका नाम क्या था, इतिहास की भौगोलिक धुरी। तो आपको अपने आंसर में ये सब नाम लिखने पड़ेंगे कि कब कौन सा इन्होंने पब्लिश किया था अपना पेपर। इस लेख में क्या बताया था, इन्होंने विश्व को तीन भौगोलिक प्रदेशों में बांटा था। पहला भौगोलिक प्रदेश क्या बताया था इन्होंने, भौगोलिक धुरी। उसका पहले प्रदेश का नाम दिया था इन्होंने भौगोलिक धुरी, और इसका क्षेत्र क्या था, यह यूरेशिया का आंतरिक भाग है। भौगोलिक धुरी के अंतर्गत यूरेशिया के आंतरिक भाग में आर्कटिक जल प्रवाह एक ऐसा भू क्षेत्र है जो तीन ओर से क्या है, पर्वतीय श्रृंखलाओं यानी तीन तरफ से पर्वत से घिरा हुआ है तथा उत्तर में क्या हमेशा 9 से 10 महीने तक यानी कि बर्फ से ढका आर्कटिक सागर से घिरा है। तो इन्होंने जो भौगोलिक धुरी जो क्षेत्र बताया है, क्या बताया इन्होंने, जो यूरेशिया का जो आंतरिक भाग है उसे जो इन्होंने बोला भौगोलिक धुरी। और भौगोलिक धुरी क्यों बोला इन्होंने, क्योंकि तीन तरफ से जो है इधर से, इधर से और इधर से जो है ये पर्वत श्रेणियों से घिरा हुआ है, और इसके उत्तर में जो है क्या है, आर्कटिक सागर है, आर्कटिक ओशन है, जो क्या है वर्ष भर लगभग 9 से 10 महीने तो बर्फ से जमा हुआ रहता है ये। तो ये क्या है आपका प्राकृतिक किला के रूप में इन्होंने इसको देखा, तो इसीलिए इसको क्या बोला, भौगोलिक धुरी शब्द दिया इसको। फिर जो दूसरी जो दूसरा प्रदेश क्या बताया इन्होंने, दूसरा प्रदेश बताया इन्होंने आंतरिक या सीमावर्ती अर्धवृत्ताकार क्षेत्र। तो जो यू, आंतरिक यूरोपीय क्षेत्र था, यूरेशिया का क्षेत्र था, सॉरी यूरेशिया का क्षेत्र था, उसके आसपास का जो एरिया है उसको इन्होंने क्या बोला, उसको इन्होंने ये बोला कि आंतरिक या सीमावर्ती अर्धवृत्ताकार क्षेत्र।
फिर जो तीसरा प्रदेश बताया था, तीसरा प्रदेश बताया बाह्य अथवा द्वीपीय अर्धवृत्ताकार क्षेत्र, यानी कि इसके जो बाहर का क्षेत्र था तो उसमें इन्होंने क्या बताया, उसको नाम दिया बाह्य द्वीपीय अथवा बाह्य अथवा द्वीपीय अर्धवृत्ताकार क्षेत्र। तो अब हम इसको थोड़ा मैप में भी देख लेते हैं। मैप में देखना है और प्लस मैप आपको एग्जाम में बनाना भी है, कैसे बनाना है वो आप देख लीजिए। अब देखिए यहाँ पर मैप में देखेंगे आप तो जो अंदर का ये जो डार्क शेड दिखा रखा है, ये ये क्या है, आर्कटिक हिम क्षेत्र, यानी कि हमेशा यहाँ पे क्या रहती है, बर्फ रहती है हमेशा। और यहाँ पे जो ये क्षेत्र है इसको क्या इन्होंने बोला है, धुरी भूमि बोला है, धुर धुर क्षेत्र जो है, तो धुरी क्षेत्र जो बोला है, इसके इधर भी पर्वत है, इधर भी पर्वत है और इधर भी पर्वत है, और इधर क्या है आपका आर्कटिक हिमसागर है, जो वर्ष में 9 से 10 महीने तो हमेशा बर्फ से जमा ही रहता है, यानी कि यहाँ से आप प्रवेश नहीं कर सकते हैं, इधर से आप नहीं आ सकते हैं, इधर पर्वत हैं, इधर भी पर्वत हैं, इधर भी पर्वत हैं, तो आप इसके अंदर घुस नहीं सकते, इसलिए इसका क्या नाम दिया इन्होंने, प्राकृतिक किला इन्होंने नाम दिया। फिर जो इसके आसपास का क्षेत्र है, यानी कि ये पूरा जो क्षेत्र हो गया ध्रुव भूमि, ध्रुव ध्रुवी ध्रुव भूमि हो गई, ध्रुव भूमि जिसको बोल सकते हैं। और इसके आसपास का क्षेत्र यानी ये बाहर का क्षेत्र ये दिख रहा है आपका अर्धचंद्राकार, यानी कि इसके आसपास का क्षेत्र ये बता रहे हैं क्या है, अर्धचंद्राकार जो है इन्होंने क्षेत्र बताया है। फिर जो तीसरी पेटी बताई है कौन सी बताई है, बाह्य अथवा द्वीपीय अर्धचंद्राकार पेटी। तो तीन पेटियां इन्होंने बताई, हमने उनको मैप में भी देख लिया। तो मुख्य रूप से आपको ये तीन पेटियां आपको पता होनी चाहिए, ठीक है, और इनका जिक्र आपको करना है वहाँ पर। और धुरी भूमि क्यों बोला है वो भी बताना है उसको, उसको जो प्राकृतिक किला उन्होंने बताया है। अब हम देखते हैं आगे इन्होंने अब क्या करेंगे, समय के साथ क्या है आगे भी लेख लिखते हैं ये, तो वही लिखा है इन्होंने इन प्रदेशों का अध्ययन किया, यानी जो तीन प्रदेश बताए हैं, पहले ध्रुव भूमि बोली, फिर आंतरिक या सीमावर्ती अर्धवृत्ताकार क्षेत्र बोला, फिर तीसरा बोला बाह्य अथवा द्वीपीय अर्धवृत्ताकार क्षेत्र बोला। इन तीनों के क्षेत्र का अध्ययन किया इन्होंने और पाया कि भौगोलिक धुरी पर कोई अपना प्रभाव नहीं जमा पाया, यानी कि वहाँ पे कोई भी देश जो है वहाँ पे सत्ता स्थापित नहीं कर पाया है, वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वही वहाँ पे काबिज हैं, कहने का मतलब। फिर इनका दूसरा लेख आया 1919 में आया। अब क्या चल रहा था यहाँ पर, द्वितीय प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हो चुका था 1919 में, जो कि चला था कितना, 1914 से लेकर के चला था 1919 तक चला था। तो प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हो चुका था यहाँ पर। उसके बाद इनका जो लेख आया था जिसका नाम क्या दिया था इन्होंने, the democratic ideals and reality. तो ये इनका जो है लेख का नाम है, अपने आंसर में इनके लेख का नाम जरूर लिखेंगे। इसमें इन्होंने क्या बताया, इसमें प्रथम बार जो हृदय क्षेत्र जो बताया था उन्होंने, या हृदय स्थल शब्द का प्रयोग किया भौगोलिक धुरी के लिए, यानी जो पहले भौगोलिक धुरी था अब उसकी जगह नया नाम क्या रख दिया इसका, हृदय स्थल रखा गया। मैकिंडर ने अपने जो पूर्व परिकल्पना, जो इससे पहले जो उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था यानी संकल्पना दी थी, उसको नए रूप में संशोधित करके जो है इसको फिर से प्रस्तुत किया। 1919 में दोबारा इन्होंने अपना एक लेख लिखा। तो अब देख लेते हैं इन्होंने क्या बताया इन्होंने। देखिए, यहाँ पे इन्होंने बताया जो संशोधित करके उन्होंने बताया जो मित्र राष्ट्र हैं। तो आपको पता होगा जो विश्व, प्रथम विश्व युद्ध था, उसमें पूरा जो विश्व था दो भागों में बट गया था। एक का कौन सा था? एक था आपका मित्र राष्ट्र लोग थे, ग्रुप थे। मित्र राष्ट्र, इसमें कौन कौन थे? ब्रिटेन हो गया फ्रांस हो गया और रसिया हो गया, अमेरिका हो गया, ये सारे जो हैं इस साइड थे, इटली हो गया। और दूसरी साइड में कौन थे? धुर, इनको बोलते हैं धुर राष्ट्र धुर राष्ट्र। तो धुर राष्ट्र में कौन थे? जर्मनी हो गया आपका, जर्मनी, और साथ में यहाँ पे आपका हो गया तुर्की हो गया इधर ही, जर्मनी हो गया, तुर्की हो गया, ये जो है मुख्य यहाँ पे थे जो प्रथम विश्व युद्ध कर रहे थे, शामिल थे धुर राष्ट्र की तरफ से। और ये जो थे, ये जो थे आपके मित्र राष्ट्र की तरफ से थे, इसमें यूएसए वगैरह भी शामिल थे। अब देखिए, मित्र राष्ट्रों को जो प्रथम महायुद्ध में जर्मनी से क्या कर रहे थे, शांति संधि की कोशिश में थे, क्योंकि उनको लग रहा था कि मित्र मित्र राष्ट्रों को कि वो हार जाएंगे, इसलिए वो संधि करने के चक्कर में थे। उन्हें चेतावनी देने का प्रयास किया अपने लेख के माध्यम से। 1917 में जो है रूसी जार साम्राज्य समाप्त हो गया था और वहाँ पे क्या नव कम्युनिस्ट शासन जर्मनी से संधि कर चुका था। तो आपको पता है 1917 में बहुत ही महत्वपूर्ण घटना हुई थी। कौन सी हुई थी? रूस की क्रांति हुई थी। तो उसमें रूस की क्रांति जब हुई थी तो जो जार साम्राज्य था उसको समाप्त कर दिया गया था और एक नया साम्राज्य स्थापित हुआ था जो कम्युनिस्ट शासन था। तो उसने क्या कर दिया था, उसने प्रथम युद्ध के समय जो है जर्मनी से संधि कर ली थी और वो जो है प्रथम महायुद्ध से अपने आप को अलग कर चुका था। अब आगे इन्होंने क्या बताया, उसी समय की घटनाएं हम देख लेते हैं। मैकिंडर के सामने जो है प्रथम महायुद्ध की घटनाएं हुई जब ब्रिटिश नौसेना काला सागर, तो आप मैप में देखेंगे ब्लैक सी को, तो वहाँ पे जो है ब्रिटिश की जो नौसेना थी काला सागर में पहुँच नहीं पाई तथा जर्मनी के जो जहाजी बेड़े थे ने, जो जर्मनी के जहाजी बेड़े थे उन्होंने ब्रिटिश नौसेना को क्या कर दिया, बाल्टिक सागर से बाहर कर दिया था। तो आप जो मैप में देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा वहाँ पे कहाँ पे बाल्टिक सागर है, कहाँ पे काला सागर है। तो यहाँ पर क्या है, इन क्षेत्रों में जो है जो जर्मनी था वो ज़्यादा ही वर्चस्वशाली दिखाई दिया। तो इन घटनाओं को देखते हुए उन्होंने क्या हृदय स्थल की जो सीमाओं का विस्तार किया, यानी कि हृदय स्थल की जो पहले सीमाएं थी उसमें इस क्षेत्र को शामिल नहीं किया गया था मैकिंडर के द्वारा। लेकिन समय के साथ जब देखा इन्होंने कि प्रथम विश्व युद्ध में जो है जापान और जर्मनी जो है यहाँ बहुत ही ज़्यादा प्रभावी रहा है, तो इसलिए जो है अगले वाले लेख में इन्होंने क्या किया, इस स्थल को भी इन्होंने शामिल कर लिया, यानी कि हृदय स्थल की सीमा को, सीमाओं का विस्तार किया गया। चलिए आगे देख लेते हैं क्या लिखना है। मैप में देखना चाहो तो देख लो आप यहाँ पर।
यहाँ पे ये मैप में दिखाया हुआ है, यहाँ पे ब्लैक सी है यहाँ पर, और यहाँ पे बाल्टिक सी है। तो यहाँ इस वाले एरिया को जो है पहले शामिल नहीं किया गया था। देखिए आप, ये वाला जो एरिया आपको दिख रहा है इसको पहले शामिल नहीं किया गया था मैकेंडर के द्वारा, लेकिन बाद की जो लेख में इन्होंने इसको शामिल करेंगे, क्योंकि यहाँ पे इसने अध्ययन करके पाया था कि यहाँ पे जो है ब्रिटेन यानी मित्र राष्ट्र के जो देश थे वहाँ पे वर्चस्व स्थापित नहीं कर पा रहे थे। अब देखिए यहाँ पर इन्होंने क्या बताया था, प्रथम विश्व युद्ध की जो स्थितियों को देखते हुए हृदय स्थल की सीमा जो है बाल्टिक सागर, मध्यवर्ती निचली जो डेन्यूब घाटी थी और काला सागर, तुर्की, आर्मेनिया, ईरान, तिब्बत तथा मंगोलिया को भी इसके अंतर्गत क्या कर लिया गया, शामिल कर लिया इन्होंने। जो दूसरा लेख लिख के लिखा उसमें इस क्षेत्र को भी इन्होंने क्या कर लिया, मिला लिया गया। इस यानी कि हृदय स्थल की जो सीमा थी उसका क्या कर दिया, विस्तार कर दिया गया। फिर अब यहाँ पे इन्होंने क्या बताया, इन्होंने ये बताया कि इस क्षेत्र में अगर घुसना है तो यहाँ पर जो है इस क्षेत्र में इतना पावरफुल ये क्षेत्र है, इस, इस क्षेत्र में कोई भी घुस नहीं कर सकता है। तो यही बताया इन्होंने, हृदय स्थल में प्रवेश केवल जो कहाँ से हो सकता है, यूराल व कैस्पियन सागर के बीच के अंतराल से ही हो सकता है। यानी कि जो मैप में देखेंगे तो वहाँ पे यूराल पर्वत मिलेगा और आपको कैस्पियन सागर मिलेगा, तो इन दोनों के बीच में एक संकरा सा रास्ता है, वहीं से ही प्रवेश किया जा सकता है आपके हृदय स्थल में। तो वही लिखा है, यह प्रवेश केवल पूर्वी यूरोप से ही संभव है। तो यह यानी कि आपको ये जो क्षेत्र पड़ रहा है, कहाँ पड़ रहा है, वो पूर्वी यूरोप में पड़ रहा है। तो अगर आपको हृदय स्थल के अंदर घुसना है, आपको अपनी सेनाओं को भेजना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यू पूर्वी यूरोप पर कब्जा करना पड़ेगा। यानी पूर्वी यूरोप से ही आप घुस सकते हैं हृदय स्थल के अंदर। तो वही लिखा हुआ है, यह केवल पूर्वी यूरोप से ही संभव है। इसलिए इन्होंने कहा जो भी पूर्वी यूरोप को अपने आधिपत्य में रखेगा वही हृदय स्थल को नियंत्रित करेगा और इस तरह वही राज्य विश्व द्वीप पर शासन करेगा और इस प्रकार संपूर्ण विश्व पर क्या हो जाएगा, उसका स्थाप, शासन स्थापित होगा। तो यहाँ पे इन्होंने बताया कि अगर संपूर्ण विश्व पे अगर किसी को राज करना है, शासन का स्थापित, स्थापना करनी है, तो उसके लिए कहाँ पे स्थाप सबसे पावरफुल होना चाहिए उसको, हृदय स्थल पे, यानी जो कंट्रोल करेगा तो वही जो है आसपास का जो क्षेत्र है उस पर कंट्रोल करेगा, और जो आसपास के क्षेत्र पर कंट्रोल करेगा वही क्या करेगा, पूरे जो विश्व के अन्य देश हैं, जो द्वीपीय देश हैं, उन पर कंट्रोल करेगा। और जब सब पे कंट्रोल कर लेगा तो क्या हो जाएगा, वो पूरे विश्व को अपने नियंत्रण में कर लेगा। तो इसके लिए जो है कुछ लाइन्स यहाँ पे लिखी हुई हैं, आपको ऐसे एज it is लिख देना है आपको एग्जाम के अंदर, तभी मार्क्स मिलेंगे। पहला क्या लाइन स्टेटमेंट दे रखा है, जो पूर्वी यूरोप पर शासन करता है हृदय स्थल इसको वो क्या करेगा, नियंत्रित करता है। फिर जो हृदय स्थल को शासित करता है, क्योंकि अब इस पर तो नियंत्रण हो गया ना, तो यानी अब इस पर शासन हो गया है, तो वही लिखा हुआ जो हृदय स्थल को शासित करता है वो विश्व द्वीप को क्या करता है, नियंत्रित करता है। और जो विश्व द्वीप को नियंत्रित करता है यानी शासन करता है उस पर, वह क्या करेगा, विश्व को नियंत्रित करता है। तो ये लाइन जरूर लिखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। अगर नहीं लिखेंगे फिर तो मार्क्स में देने में दिक्कत होगी एग्जामिनर को। अब देख लेते हैं फिर अब इन्होंने 1919 के बाद 1943 में फिर से इन्होंने क्या किया, एक लेख फिर से छापा। तो 1943 में आया इनका लेख। तो 1943 में मैकिंडर ने एक नए लेख लिखा जिसका नाम क्या था, the round world and winning of peace. तो ये इनका अगला लेख है, इसको भी आपको अपने आंसर में लिखना ही पड़ेगा। इनको तीनों लेखों के नाम जो हैं आपको वो आने चाहिए। इसमें क्या बताया, इन्होंने चार प्रदेशों की पहचान की जिनका विश्व की राजनीति में महत्व है। तो यानी कि वर्ल्ड की राजनीति में जो महत्व के चार क्षेत्र हैं वो कौन-कौन से हैं। पहला क्या हो गया, हृदय स्थल, आज भी जो है विश्व की भू राजनीति में महत्वपूर्ण है। फिर दूसरा क्या होगा, मध्य भूमि स्थल हो गया। फिर तीसरा हो मानसूनी एशिया का क्षेत्र हो गया। और चौथा इन्होंने बताया कि दक्षिणी अटलांटिक का क्षेत्र हो गया। तो इन्होंने जो है अपने अगले अभिलेख में जो है इन चार क्षेत्रों की जो है क्या की पहचान की। चलिए अब हम क्या देखेंगे, इनकी कुछ आलोचना कर देते हैं, यानी कि जो इन्होंने इतना बताया है अब उसकी आलोचना पे आते हैं। तो इनकी आलोचना में हम क्या लिख सकते हैं, पहला बात तो लिख सकते हैं कि मैकिंडर ने जो है इतिहास का सही से विश्लेषण नहीं किया। इन्होंने बोला था कि कभी भी जो है हृदय स्थल पे जो है किसी ने शासन नहीं किया, ये गलत बात है। फिर दूसरी क्या बात करी उन्होंने, प्राकृतिक किले को हृदय स्थल बताया। जो चारों तरफ से अगर कोई चीज़ बंद है अगर, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो प्राकृतिक मतलब वही शक्तिशाली यानी शक्ति का केंद्र हो, क्योंकि शक्ति के केंद्र होने के लिए और भी बहुत सारे संसाधन चाहिए होते हैं ना। कोई भी अगर किसी को विश्व का सुपर पावर बनना है, वर्ल्ड का सुपर पावर बननी है अगर विश्व की, विश्व के स्तर पे, तो उसके पास संसाधन बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, तकनीकी होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। ये नहीं कि खाली जो प्राकृतिक किला रूप से अगर कोई भी क्षेत्र है बंद है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो विश्व पे राज करेगा। फिर तीसरा क्या बताया उन्होंने, वायु शक्ति की अवहेलना की है। तो इन्होंने क्या किया, वायु शक्ति की अवहेलना की है। प्राकृतिक किला तो है ठीक है, इधर से पर्वत है, इधर पर्वत है, इधर पर्वत है और इधर आर्कटिक है, लेकिन ऊपर से तो कुछ नहीं, ऊपर से आएंगे बम गिरा के चले जाएंगे, परमाणु बम छोड़ देंगे, तो क्या है, ये कोई किला नहीं है, प्राकृतिक किला नहीं है ये। अब क्योंकि टेक्नोलॉजी तेज़ी से विकसित हुई, वायु शक्ति को इन्होंने ध्यान नहीं दिया। प्रथम विश्व युद्ध में भी इन्होंने वायु शक्ति की क्या की अवहेलना की।
फिर मैकिंडर ने जो है हृदय स्थल को क्या वास्तविकता से क्या अधिक महत्व दे दिया उन्होंने, जबकि वहाँ का वातावरण जो है मानव जीवन के प्रतिकूल है। तो क्या आप देखेंगे ये रसिया का वो क्षेत्र है जहाँ पे क्या है हमेशा वर्ष भर ठंडी रहती है, वहाँ की भूमि है वो बंजर है, यानी कि साइबेरिया का क्षेत्र है, ये बहुत बड़ा हिस्सा है साइबेरिया का आता है इसके अंदर। तो ये जो क्षेत्र है वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, मानव के जीवन के अनुकूल नहीं है कि वहाँ पे मानव अच्छे से रहें, वहाँ पर खेती कर सकें और साथ में उद्योगों का विकास हो सके, यानी ऐसी परिस्थितियाँ ही अवेलेबल नहीं, बहुत ही कठिन परिस्थितियाँ यहाँ पर रहती हैं। वही लिखा हुआ है जो मानव जीवन के प्रतिकूल हैं तथा यह उतना अधिक संसाधन संपन्न नहीं है, तो वहाँ पर जो है खेती वेती करना बहुत मुश्किल है और साथ में जो है रिसोर्सेज कहने का मतलब कम है, जो एक विश्व शक्ति के लिए आवश्यक होते हैं, क्योंकि कोई भी अगर शक्ति को विश्व शक्ति बनना है तो उसके बाद संसाधन बहुत ज़्यादा मात्रा में होने चाहिए। तो ये रही इनकी आलोचना। तो परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे बहुत ही सरल भाषा में बताया गया है, आपको समझाने का प्रयास किया है मैंने। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक जो करिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और GEOGRAPHY OPTIONAL के पेड ग्रुप से जुड़ने के लिए हमसे जो है double eight six zero double five eight five three zero इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं और पेड ग्रुप से संबंधित अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पूरा GEOGRAPHY OPTIONAL complete तैयार कराया जाएगा, साथ में नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाएंगे, साथ में TEST SERIES भी कराया जाएगा। अगर किसी भी टॉपिक में आपको दिक्कत है तो उसके लिए पर्सनल गाइडेंस भी दिया जाएगा। तो जिन लोगों को भी अपना ऑप्शनल सेलेक्ट करना है एज अ ज्योग्राफी और चाहते हैं कि हाँ वो पेड ग्रुप ज्वाइन करना, तो हम इस, हमसे इस नंबर पर WhatsApp या फिर कॉल करके पता कर सकते हैं अधिक जानकारी। तो चलिए आज का वीडियो हम फिर यहीं पे ख़त्म करते हैं और वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।